सभी को मेरा नमस्कार। मैं नरेंद्र कुमार, लेक्चरर हिस्ट्री, आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम N C E R T twelfth class के चैप्टर सेकंड को करने वाले हैं, जिसका नाम है राजा, किसान और नगर। तो आइए बिना देरी के करते हैं वीडियो शुरू। पहला प्रश्न है, ईस्वी पूर्व पहली सहस्त्राब्दी के दौरान मध्य और दक्षिण भारत में शवों के अंतिम संस्कार के नए तरीके, जिसमें ख्यात पत्थरों के बड़े-बड़े ढांचे मिलते हैं, कहलाते हैं, तो वो महापाषाण कहलाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपिग्राफी अभिलेख शास्त्र किसके अध्ययन से संबंधित है? तो यह अभिलेखों के अध्ययन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, अठारह सौ तीस के दशक में सर्वप्रथम किस विद्वान ने ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों का अर्थ निकाला था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, James Prinsep. James Prinsep ने अठारह सौ सैंतीस में अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सफलता हासिल की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रियदर्शी या प्रियदर्शी शब्द का अर्थ है, तो इसका अर्थ होता है मनोहर मुखाकृति वाला राजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिलेख में अशोक के व्यक्तिगत नाम अशोक मिलता है? तो नेटूर, मास्की, गुर्जरा, उद्गोलम, इन सभी अभिलेखों में अशोक का नाम अशोक मिलता है। Right answer option D. Next question है, पत्थर, धातु, मिट्टी के बर्तन जैसी कठोर सतह पर खुदी कलाकृतियां क्या कहलाती हैं? तो उनको अभिलेख कहते हैं। Right answer option B. Next question है, अभिलेखों के संदर्भ में सही कथन है। तो इसमें बनवाने वाले लोगों की उपलब्धियों, क्रियाकलाप, विचार लिखे जाते हैं, बिल्कुल सही है। इसमें महिलाओं, पुरुषों द्वारा धार्मिक संस्थाओं को दिए गए दान का ब्यौरा होता है, बिल्कुल सही है। प्राचीन अभिलेख प्राकृतिक भाषा में लिखे जाते थे, तो ये भी कथन सही है। तो अभिलेखों के संदर्भ में सभी कथन यहाँ पर सही दिए गए हैं। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, जन सामान्य की भाषा कहलाती है। तो उस समय जन जो आम लोगों की भाषा थी वो प्राकृतिक थी, जबकि पढ़े लिखे जो लोग थे जैसे ब्राह्मण वर्ग के लोग वो संस्कृत भाषा प्रयोग करते थे। नेक्स्ट है, एक ऐसा भूखंड जहाँ कोई जन अपना पांव रखता है या बस जाता है कहलाता है, तो उसको जनपद, उसमें आएगा जनपद, उसको जनपद कहते थे, ना कि महाजनपद। ये यहाँ पर गलत दिया गया है, राइट आंसर हो जाएगा जनपद, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाजनपदों की संख्या थी, तो महाजनपदों की संख्या सोलह थी, जो कि हमें बौद्ध ग्रंथ और जैन ग्रंथों से पता चलता है। बौद्ध ग्रंथ का नाम है अंगुत्तर निकाय, जबकि जैन ग्रंथ का नाम है भगवती सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरंभिक भारतीय इतिहास में छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व को एक महत्वपूर्ण परिवर्तनकारी काल माना जाता है, क्योंकि लोहे का बढ़ता प्रयोग तथा सिक्कों का विकास होने लगा, बिल्कुल सही है। गंगा घाटी में आरंभिक राज्य तथा नगरों का विकास बिल्कुल सही है। बौद्ध, जैन सहित विभिन्न दार्शनिक विचारधाराओं का उदय व विकास, तो सभी कथन यहाँ पर सही दिए गए हैं। Right answer option D. Next question है, गण संघ के संदर्भ में सही कथन है। तो गण संघ राज्यों में कई लोगों का समूह शासन करता था, बिल्कुल सही है। समूह का प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था, ये भी सही है। महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध इन्हीं गणों से संबंधित थे, तो सही है। तो गणों और संघ के बारे में सभी कथन सही दिए गए हैं। Right answer option D. Next question है, सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन सा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मगध जनपद, मगध मगध महाजनपद। नेक्स्ट है, मगध महाजनपद की राजधानी कहाँ स्थित थी? तो मगध महाजनपद की आरंभिक राजधानी राजगह थी, बाद में पाटलिपुत्र बन गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजगह या राजगृह का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है राजाओं का घर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध के शक्तिशाली होने का प्रमुख कारण क्या था? तो मगध क्षेत्र में कृषि उपज की अच्छी पैदावार होती थी, ये भी सही है। उपकरण व हथियार निर्माण में प्रयुक्त लौह खदानों की उपलब्धता, ये भी सही है। महत्वपूर्ण सैन्य अंग हाथियों का मगध के जंगली क्षेत्रों में उपलब्ध होना, ये भी सही है। तो सभी कथन यहाँ पर सही दिए हैं। इन सभी कारणों से मगध शक्तिशाली बन गया था। नेक्स्ट है, चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व में कौन सा शहर मगध की राजधानी बना? तो उदयन। उदयन एक शासक हुआ जो कि मगध का एक शासक था, अजातशत्रु के बाद बना, तो उसने राजगृह से अपनी राजधानी को पाटलिपुत्र बना दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा में लिखे गए हैं? तो उसके अधिकांश जो भारत में जो अभिलेख पाए गए हैं वो प्राकृतिक भाषा और ब्राह्मी लिपि में पाए गए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से संबंधित है, अशोक के अधिकांश अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ब्राह्मी लिपि में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने तीन सौ इक्कीस ईस्वी पूर्व मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, जैन और बौद्ध लेखकों के अनुसार मगध की महत्ता का क्या कारण था? शासकों की नीतियाँ बिल्कुल सही है, लोक खदानों की उपलब्धता ये भी सही है, समृद्ध व्यापार ये भी सही है। सॉरी, यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा सिर्फ शासकों शासकों की नीति है, क्योंकि इसमें पूछा गया है कि जैन और बौद्ध लेखकों के अनुसार, सिर्फ इनके अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर था शासकों की नीतियाँ। नेक्स्ट है, कौन सा नगर गंगा के रास्ते आवागमन के मार्ग पर अवस्थित था? तो पाटलिपुत्र गंगा के रास्ते पर अवस्थित था। नेक्स्ट है महाजनपद। महाजनपद और उसकी राजधानियां हमें यहाँ पर सही सुमेलित देखना है, कौन सा यहाँ पर ऑप्शन सही सुमेलित है। तो वत्स की राजधानी कौशाम्बी थी, बिल्कुल सही है। कौशल की श्रावस्ती थी, ये भी सही है। अंग की राजधानी चंपा थी, ये भी सही है। चेदी की सोतीवती थी, अवंती की उज्जैनी थी, अस्मक की पोतन थी, काशी के वाराणसी, सुरसेन की मथुरा और गांधार की तक्षशिला। इस प्रकार से यहाँ पर सभी सुमेलित दिए गए हैं। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर भी महाजनपद की राजधानियाँ दी गई हैं। मल की कुशीनारा या पावा थी, वज्जी की वैशाली और मगध की राजगृह थी, मत्स्य की विराटनगर और कंबोज की राजपुर या हाटक, कुरु की इंद्रप्रस्थ, पांचाल की राजधानी अहिछत्र और काम्पिल्य थी। तो राइट आंसर ऑप्शन डी सभी सुमिलित हैं। नेक्स्ट है, जहां सत्ता पुरुषों के एक समूह के हाथ में होती है क्या कहलाता है? तो ऐसी शासन व्यवस्था को ओलिगार्की कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बौद्ध ग्रंथ में सोलह महाजनपदों की सूची मिलती है? तो बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय, जबकि अगर जैन ग्रंथ पूछा जाए तो उसका नाम था भगवती सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जैन ग्रंथ में सोलह महाजनपदों की सूची मिलती है? तो वह है भगवती सूत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलह महाजनपदों में से राजतंत्रात्मक राज्यों की संख्या कितनी थी? तो यहाँ पर ध्यान से आपको क्वेश्चन पढ़ना है। राजतंत्र जिन ऐसे कौन से महाजनपद थे, किन मतलब संख्या कितनी थी जहाँ पर आ, राजतंत्र था, तो उनकी संख्या थी चौदह, बल्कि जो टोटल थे वो सोलह महाजनपद थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धकालीन कितने गणराज्यों का उल्लेख मिलता है? तो बुद्धकालीन दस गणराज्यों का उल्लेख मिलता है। सोलह महाजनपदों में से सोलह महाजनपदों में से गणतंत्रात्मक राज्यों की संख्या कितनी थी? तो राजतंत्रात्मक चौदह थे और गणतंत्रात्मक दो थे, तो टोटल हो जाएंगे हमारे सोलह हो जाएंगे टोटल मिलाकर के। गणतंत्र दो में था जबकि राजतंत्र चौदह में था। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शासक मगध से संबंधित नहीं था? तो बिंबिसार भी था, महापद्मनंद भी थे और अजातशत्रु भी थे। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त का संबंध गुप्त वंश से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से ब्राह्मणों द्वारा धर्म ग्रंथों की रचना किस भाषा में की गई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संस्कृत भाषा में। नेक्स्ट है, अशोक के पश्चिमोत्तर से मिले अभिलेख किस भाषा में मिले हैं? तो वो यूनानी और अरमाइक भाषा में मिले हैं। नेक्स्ट है, तो अगर अशोक के अभिलेखों की बात करें तो वो चार भाषाओं में मिलते हैं हमें, प्राकृतिक भाषा, यूनानी भाषा और अरमाइक भाषा और खरोष्टी भाषा। तो चार भाषाओं में उसके अभिलेख और चार ही लिपियों में उसके अभिलेख पाए गए हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग वर्तमान में कहाँ स्थित है? तो कलिंग आज वर्तमान के उड़ीसा को कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के पश्चिमोत्तर से प्राप्त अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो वो खरोष्टी लिपि में, खरोष्टी भाषा भी थी और लिपि भी थी, तो ये खरोष्टी लिपि में पाए गए हैं जो आज का पाकिस्तान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज किस मौर्य शासक के दरबार में आया था? तो मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, जो कि यूनानी शासक सेल्यूकस का राजदूत था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरंभिक भारत का सबसे प्रसिद्ध शासक किसे माना गया है? तो अशोक को आरंभिक भारत का सबसे प्रसिद्ध शासक माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने अधिकारियों और प्रजा के लिए प्राकृतिक पत्थरों और पॉलिश किए हुए स्तंभों पर संदेश लिखवाने वाले प्रथम सम्राट कौन थे? तो अभिलेख ऐसे सीधा पूछा जा सकता है, सीधा सीधा कि भारत में पहली बार अभिलेख किसने चलाए? तो वो थे अशोक, मौर्य वंश के तीसरे शासक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने डैश के माध्यम से धर्म का प्रचार किया। तो उन्होंने अभिलेखों के माध्यम से, हाँ, अभिलेखों के माध्यम से उन्होंने अपने धर्म का प्रचार किया था। नेक्स्ट है, मौर्यकालीन इतिहास को जानने के प्रमुख स्रोत हैं। तो अशोक के अभिलेख और मूर्तिकला, अर्थशास्त्र मेगस्थनीज का, सॉरी कौटिल्य का अर्थशास्त्र और मेगस्थनीज की लिखित पुस्तक इंडिका, तो ये सभी मौर्य काल को जानने के साधन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्म के प्रमुख सिद्धांतों में शामिल है। बड़ों के प्रति आदर करना सही है, सन्यासी और ब्राह्मणों के प्रति उदारता ये भी सही है, दूसरों के धर्मों और परंपराओं का आदर करना ये भी सही है। तो उपरोक्त सभी कथन सही दिए गए, right answer option D. Next question है, मौर्य साम्राज्य के प्रमुख राजनीतिक केंद्रों में शामिल था। तो तक्षशिला ये उत्तर पश्चिम की राजधानी थी, पाटलिपुत्र ये केंद्र की राजधानी थी, मध्य प्रदेश जो मध्य राज्य था उस समय का, तोसली ये कलिंग की राजधानी थी। तो सभी के सभी यहाँ पर राजनीतिक केंद्र दिए गए हैं मौर्य साम्राज्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के समय मौर्य साम्राज्य कितने प्रांत राजनीतिक प्रांतों में विभक्त था, या उसमें कितने राजनीतिक प्रांत थे? तो उसमें पांच राजनीतिक प्रांत थे। जैसे हमने बताया कि तक्षशिला, तोसली और पाटलिपुत्र, उज्जैनी और दक्षिण में स्वर्णगिरी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, सोने की खदान के लिए उपयोगी स्वर्णगिरी कहाँ स्थित था? तो स्वर्णगिरी दक्षिण में कर्नाटक राज्य में स्थित था, जो आज का कर्नाटक है। नेक्स्ट है, धर्म के प्रचार हेतु किस विशेष अधिकारी की नियुक्ति की गई थी? तो अशोक के द्वारा धर्म महामात्र या धम्म महामात्र अधिकारियों की नियुक्ति की गई थी धर्म के प्रचार हेतु। तो यहाँ पर चार समितियों का मेगस्थनीज ने अपनी इंडिका में नगर प्रशासन के संबंध में चार समितियों का, छह समितियों का वर्णन किया गया है, जिसमें तीस सदस्य होते थे। तो उन समितियों के विभिन्न कार्य थे। तो जो पहली समिति थी उसका कार्य था नौ संचालन का, नौसेना का संचालन करना, जबकि दूसरी समिति का कार्य था यातायात और खान पान का संचालन। तीसरी समिति का कार्य था पैदल सैनिकों का संचालन। चौथी समिति का कार्य था अश्वारोहियों का संचालन और पांचवी समिति का कार्य था रथारोहियों का संचालन, जबकि छठी समिति का काम था हाथियों का संचालन। तो इस प्रकार से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैन्य गतिविधियों के संचालन अर्थ उल्लेखित द्वितीय उपसमिति के दायित्वों के संदर्भ में सही है। तो उपकरण ढोने के लिए बैलगाड़ियों की व्यवस्था थी, बिल्कुल इसका काम था व्यवस्था करना। दूसरा, सैनिकों के लिए भोजन और जानवरों के लिए चारे की व्यवस्था करना, बिल्कुल सही है। सैनिकों की देखभाल हेतु सेवकों और शिल्पकारों की नियुक्ति करना, तो ये सभी के सभी द्वितीय समिति के कार्य थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज ने सैन्य गतिविधियों के संचालन हेतु कितनी उप समितियों का उल्लेख किया है? तो अभी हमने पढ़ा कि छह उप समितियां का उल्लेख मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक में किया है नगर के संचालन हेतु, सॉरी सैनिक संचालन हेतु। मेगस्थनीज द्वारा सैन्य गतिविधियों के संचालन के संदर्भ में सही कथन है। तो प्रथम समिति का जो कार्य था वो था नौसेना का संचालन, बिल्कुल सही है। द्वितीय समिति का काम था यातायात और खान पान का संचालन, बिल्कुल सही है। तृतीय समिति का काम था पैदल सैनिकों का संचालन, तो ये भी सही है। तो सभी यहाँ पर सुमेलित दिए गए हैं, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, कौन सा मौर्य शासक बीसवीं सदी के राष्ट्रवादी नेताओं का प्रेरणा स्रोत बना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Ashoka. Next question है, तमिलकम तमिलकम क्षेत्र के अंतर्गत कौन सा क्षेत्र शामिल था? तो इसमें तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल के कुछ भाग शामिल होते थे। दक्षिण भारत को, सुदूर दक्षिण भारत को तमिलकम क्षेत्र कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार के कार्यों के संदर्भ में सही कथन है। तो विशेष अनुष्ठानों का संचालन बिल्कुल सही है। युद्ध के समय नेतृत्व करना ये भी सही है। विवादों को सुलझाने में मध्यस्थता की भूमिका निभाना ये भी सही है। तो सरदार के बारे में सभी कथन यहाँ पर सही दिए गए, right answer option D. Next question है, सातवाहन वंश का शासनकाल मुख्यतः किस अवधि के दौरान माना जाता है? तो सातवाहन वंश का जो शासनकाल है वह द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व से, सॉरी ऑप्शन बी हो जाएगा, द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व से द्वितीय शताब्दी ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कुषाण शासकों का शासनकाल माना जाता है। तो प्रथम शताब्दी ईस्वी पूर्व से प्रथम शताब्दी ईस्वी पूर्व, right answer option A. Next question है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, किस देवस्थान पर कुषाण शासकों की विशालकाय मूर्तियां लगाई गई थी? तो मथुरा के निकट माट नामक स्थान पर कुषाण शासकों की विशालकाय मूर्तियां लगाई गई थी। नेक्स्ट है, कुषाण राजधर्म की प्रस्तुति का सर्वोत्तम प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो सिक्कों से और मूर्तियों से। Right answer option D. Next है, मौर्यकालीन राजनीतिक केंद्रों के संदर्भ में सही विकल्प है। तो पाटलिपुत्र, तक्षशिला, तोसली, उज्जैनी, स्वर्णगिरी सभी मौर्य काल में राजनीतिक केंद्र होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वंश के शासक देवपुत्र उपाधि का प्रयोग करते थे? तो कुषाण शासक देवपुत्र की उपाधि लगाते थे। उन्हें ऐसा आगे क्वेश्चन में आ जाएगा कि उन्होंने किस देश के शासकों से ऐसी प्रेरणा प्राप्त करी। तो किस देश के शासक स्वयं को स्वर्गपुत्र कहते थे? तो चीन के शासक। तो चीन के शासक से कुषाण शासकों को प्रेरणा प्राप्त हुई थी और उन्होंने भी देवपुत्र की उपाधि लगाना शुरू कर दिया था। नेक्स्ट है, क्योंकि कुषाण थे वो भी, उनके पूर्वज भी वो चीन के रहने वाले थे। कुषाण चीनी शासक थे पहले, फिर वो भारत में आ गए थे। प्रयाग प्रशस्ति, जिसको इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख भी कहते हैं, कि उसकी रचना किसने की थी? तो इसकी रचना समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यही है कि हरिसेन किस गुप्त सम्राट के राजकवि थे? तो वो समुद्रगुप्त के राजकवि थे। नेक्स्ट है, प्रयाग प्रशस्ति किस भाषा में है? तो वो संस्कृत भाषा में है। नेक्स्ट है, किस गुप्त शासक की तुलना कुबेर, धनदेव या वरुण, समुद्रदेव या यम, मृत्युदेव के साथ की गई है? तो प्रयाग प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त की तुलना इन देवताओं के साथ की गई है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, सुदर्शन झील के बारे में जानकारी का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए, यहाँ पर जूनागढ़ अभिलेख, रुद्रदमन का जूनागढ़ अभिलेख। नेक्स्ट है, किस शासक किस शक शासक ने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया था, उसकी मरम्मत कराई थी? तो वो थे शक शासक रुद्रदमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शासक सुदर्शन झील से संबंधित नहीं है? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने इसका निर्माण कराया था, अशोक ने इसकी मरम्मत कराई थी और रुद्रदमन ने भी इसकी मरम्मत कराई थी। और एक और शासक थे शक शासक स्कंदगुप्त, सॉरी गुप्त शासक स्कंदगुप्त। तो चार शासकों का सुदर्शन झील से नाता था। तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन ए, तो इसका संबंध सुदर्शन झील से नहीं था। नेक्स्ट है, जातक कथाएं किस भाषा में लिखी गई हैं? तो पाली भाषा में लिखी गई हैं, जिसका संबंध बौद्ध ग्रंथ, बौद्ध धर्म से है। नेक्स्ट है, किस ग्रंथ से राजा और प्रजा के बीच तनावपूर्ण संबंधों का उल्लेख मिलता है? तो एक जातक है गंतिंदु, गंत तिंदु जातक, उससे हमें राजा और प्रजा के बीच तनावपूर्ण संबंधों का पता चलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर और मध्य पर्वतीय क्षेत्रों में खेती हेतु प्रयुक्त महत्वपूर्ण कृषि उपकरण कौन सा था? तो वो कुदाल था। Right answer option T. Next है, आरंभिक भारत का सबसे प्रसिद्ध विधि ग्रंथ कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जिसकी रचना दो सौ तीसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व से तीसरी शताब्दी ईस्वी के बीच मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, गहपति किस भाषा का शब्द है? तो गहपति पाली भाषा का शब्द है। नेक्स्ट है, कौन सा युगम सुमेलित है? तो इनमें अणिमयी दास को कहते थे, उलवर हलवाह को कहते थे, वल्लालर ये बड़े जमींदार को कहते थे। तो सभी ऑप्शन यहाँ पर सुमेलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गहपति शब्द किसके लिए उपयुक्त होता है? तो छोटों किसानों के लिए, जमींदारों के लिए, घर के मुखिया के लिए, सभी के लिए गहपति शब्द का प्रयोग किया जाता था। मनुस्मृति की रचना किस भाषा में की गई है? तो ये संस्कृत भाषा में मनुस्मृति की रचना की गई है मनु ऋषि के द्वारा। तो प्राचीनतम, प्राचीनतम ये स्मृति मानी जाती है। मनुस्मृति की रचना का काल है तो इसको द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व से द्वितीय शताब्दी ईस्वी के बीच, मैंने सॉरी मैंने गलत बता दिया था, मैंने तीसरी शताब्दी बता दिया था। तो इसमें द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व से द्वितीय शताब्दी ईस्वी के बीच में इसकी रचना मानी जाती है। हर्षचरित किस भाषा में रचित है? तो हर्षचरित हर्षवर्धन की जीवनी है जिसका, जिसको बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया था संस्कृत भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, 77, हर्षचरित के लेखक कौन है? तो वो बाणभट्ट थे जो कि हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। हर्षचरित की रचना किस शासक की है? तो ये किस शासक की जीवनी है हर्षचरित? ये हर्षवर्धन की है, मैंने अभी बताया आपको। नेक्स्ट है question number sorry question number eighty पे आ गए हम, क्वेश्चन नंबर 79 पे। हर्षवर्धन कहाँ का शासक था? तो हर्षवर्धन कन्नौज, कन्नौज का शासक था। पहले ये हरियाणा में थानेसर एक स्थान है, वहाँ का शासक हुआ करता था। बाद में कन्नौज को, कन्नौज इसके जीजाजी थे वहाँ पर, तो उनकी हत्या के बाद उन्होंने वहाँ का शासन काल भी अपने हाथों में ले लिया, वहाँ की राजगद्दी पर अपनी बहन के साथ वो बैठते थे। नेक्स्ट है, बाणभट्ट किसके दरबार में राजकवि थे? तो बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे जिन्होंने हर्षचरित लिखी है। नेक्स्ट है, प्रभावती गुप्त के संदर्भ में सही कथन है। तो वह चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी, बिल्कुल सही है। उसका विवाह दक्कन पठार के वाकाटक परिवार में हुआ था, ये भी कथन सही है। प्रभावती गुप्त आचार्य चन्नाल स्वामी को दंगुल गांव दान में दिया था, ये भी कथन सही है। तो उपरोक्त सभी कथन यहाँ पर प्रभावती गुप्त के बारे में दिए गए हैं। नेक्स्ट है अग्रहार। अग्रहार क्या होता था? तो यह ब्राह्मणों को दिया गया भूमि अनुदान होता था। Right answer option B. Next है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 83 दिए गए हैं। प्रभावती गुप्त द्वारा दंगुन गांव दान दिए जाने के राज्यादेश को किस, किसने उत्कीर्ण किया था? तो इस अभिलेख को चक्रदास के द्वारा उत्कीर्णित किया गया था। नेक्स्ट है, किस चीनी यात्री ने पाटलिपुत्र के खंडहर में बदल, बदले होने का उल्लेख किया है? तो वो थे जो कि हर्षवर्धन के काल में आते हैं, हवेन स्वांग, जिसको शिवेन सांग भी कहते हैं। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व के लगभग भारतीय उपमहाद्वीप में विकसित नगरों के संदर्भ में सही कथन है। तो प्राय सभी नगर संचार मार्गों के किनारे बसे हुए थे, बिल्कुल सही है। पुहार समुद्र तट के, समुद्र तटीय महा, ये बंदरगाह नगर था। उज्जैन भूतल मार्गों के किनारे बसे हुए नगर थे, बिल्कुल सही है। मथुरा जैसे शहर व्यावसायिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक गतिविधियों के केंद्र होते थे, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर सभी कथन सही दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रेणी क्या है? तो श्रेणी उत्पादकों और व्यापारियों का संघ होती थी। Right answer option B. Next question है, अग्रहार के संबंध में, तो अग्रहार के संदर्भ में कथन सही है। तो यह ब्राह्मणों को दिया जाने वाला भूभाग था, बिल्कुल सही है। ब्राह्मणों से भूमि कर या अन्य प्रकार के कर नहीं वसूले जाते थे, ये भी कथन सही है। ब्राह्मणों को स्वयं स्थानीय लोगों से कर वसूलने का अधिकार होता था, बिल्कुल सही है। तो सभी ऑप्शन यहाँ पर सही दिए गए हैं। नेक्स्ट है धनात्मक। धनात्मक अभिलेख के संदर्भ में सही कथन है। तो धनात्मक अभिलेख में धार्मिक संस्थाओं को दिए जाने वाले अभिलेखों का या दान का वर्णन होता था, बिल्कुल सही है। इसमें दाता के नाम के साथ साथ प्राय उसके व्यवसाय का उल्लेख भी होता था, तो ये भी कथन सही है। इनमें नगरों में रहने वाले धोबी, बुनकर, लिपिक, बढ़ई, कुम्हार, लोहार, स्वर्णकार, धार्मिक गुरु, व्यापारी, राजाओं के बारे में विवरण लिखे होते हैं, तो ये भी कथन सही है। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, तमिल भाषा में मत्थुवन और प्राकृतिक में सातवाहा और सेट्टी शब्द का प्रयोग किन के लिए हुआ है? तो ये व्यापारियों के लिए इनका प्रयोग, इन शब्दों का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है, छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में प्रचलन में आए आहत सिक्के किस धातु के बने होते थे? तो चांदी और तांबे के बने होते थे। राइट आंसर ऑप्शन डी, ये भारत में पाए जाने वाले प्राचीनतम सिक्के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रा शास्त्र किसके अध्ययन से संबंधित है? तो ये सिक्कों के अध्ययन से संबंधित है। नेक्स्ट है, किस वंश द्वारा शासकों की प्रतिमा और नाम के साथ सबसे पहले सिक्के जारी किए गए थे? तो वो शासक थे हिंद यवन या हिंद यूनानी, इंडो ग्रीक शासक भी कहते हैं। तो उन्होंने सिक्कों पर अपनी जो आकृति है वो बनवाई थी सबसे पहले। नेक्स्ट है, प्रथम शताब्दी ईस्वी में बड़े पैमाने पर सोने के सिक्के किस वंश के द्वारा जारी किए गए थे? तो शासक थे Kushan. Right answer option D. Next question है क्वेश्चन नंबर 94, योद्धे कबायली गणराज्यों के सिक्के किन स्थानों से प्राप्त हुए हैं? तो ये पंजाब और हरियाणा से प्राप्त हुए हैं योद्धे गणराज्य के सिक्के। नेक्स्ट है, बड़ी संख्या में रोमन सिक्कों की प्राप्ति किस क्षेत्र से प्राप्त हुई है? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी, दक्षिण भारत में। दक्षिण भारत में एक स्थान है अरिकामेडु, वहां से रोमन संख्या, रोमन जो सिक्के हैं वो बड़ी संख्या में प्राप्त हुए हैं। तो ये स्थान दक्षिण में है, तो राइट आंसर हमारा दक्षिण भारत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 96, योद्धे सिक्कों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो पंजाब हरियाणा के योद्धे कबायली गणराज्यों ने सिक्के जारी किए थे, बिल्कुल सही है। योद्धे शासकों द्वारा जारी तांबे के सिक्के, तो आपको याद रखना है कि उन्होंने तांबे के सिक्के चलाए थे। तो योद्धे गणराज्यों द्वारा जारी तांबे के सिक्के हजारों की संख्या में प्राप्त हुए हैं, ये भी कथन सही है। इन सिक्कों से योद्धाओं की व्यापार में रुचि सहभागिता परिलक्षित होती है, बिल्कुल सही है। तो उपरोक्त कथन यहाँ पर सभी कथन सही दिए गए हैं। नेक्स्ट है, किस लिपि को आधुनिक भारतीय भाषाओं में प्रयुक्त लगभग सभी लिपियों का मूल माना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ब्राह्मी लिपि को। नेक्स्ट है, जेम्स प्रिंसेप ने अशोककालीन ब्राह्मी लिपि का अर्थ कब खोज निकाला? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1838 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99, अशोक के पश्चिमोत्तर के अभिलेख किस लिपि में उत्कीर्णित हैं? तो ये खरोष्ठी भाषा में लिखित उत्कीर्णित मिले हैं, जो कि पाकिस्तान में जो अभिलेख पाए गए हैं अशोक के वो सभी खरोष्ठी भाषा में हैं। जो अफगानिस्तान में पाए गए हैं वो अरमाइक और यूनानी भाषा में पाए गए हैं या फिर लिपि में। नेक्स्ट है, किन शासकों के सिक्कों की सहायता से खरोष्ठी लिपि को पढ़ने में सफलता मिली? तो हिंद यूनानी शासकों के सिक्कों को पढ़ करके ही खरोष्ठी लिपि का अर्थ है या उसको पढ़ा जा सका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 101, अशोक के अभिलेखों में उसकी किन उपाधियों का उल्लेख है? तो देवनाम प्रिय और पियदसी, इन दो उपाधियों का वर्णन उसके अभिलेखों में पाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, अशोक ने नियमित रूप से सूचना एकत्रित करने हेतु किसकी नियुक्ति की थी? तो उसने प्रतिवेदकों की नियुक्ति की थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पर। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी इसको पहुँचाएँ। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।